सभी anganwadi बहनों को मेरा नमस्कार, मैं रितेश कुमार। तो आज मैं आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप की महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में बताने वाला हूं। जैसा कि पोषण ट्रैकर ऐप में 12.4 का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आया है। जैसे कि इस अपडेट में चार नए ऑप्शन को जोड़ा गया है। चारों नए ऑप्शन क्या-क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग हमारी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप का नया अपडेट आ चुका है और यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि 6 मार्च 2022 को ये अपडेट आया हुआ है। यहाँ पे आपको एरो पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि चार नए महत्वपूर्ण अपडेट क्या हैं। जैसे कि पहला है training module for A W W, यानी कि anganwadi वर्कर के लिए ट्रेनिंग मॉड्यूल का एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है इस पोषण ट्रैकर ऐप में। दूसरा है वैक्सीन शेड्यूल गाइडलाइंस, यानी कि जितने भी लाभार्थियों को आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में ऐड किए हैं उनका यहाँ पे वैक्सीन शेड्यूल जारी कर दिया गया है, यानी कि एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है पोषण ट्रैकर ऐप में वैक्सीन शेड्यूल का, उसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। तीसरा अपडेट है bank details for A W H. जैसा कि हमने आपको पिछले कई वीडियो में बताया था कि anganwadi सहायिका के लिए जो बैंक डिटेल्स जोड़ने का ऑप्शन आया है लेकिन सहायिका के लिए नहीं आया है, तो भविष्य में सहायिका के लिए भी यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप में बैंक डिटेल्स जोड़ने का ऑप्शन आएगा। तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं कि सहायिका के लिए भी बैंक डिटेल्स मांगा जा रहा है। चौथा है माइनर बग फिक्सेस, यानी कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि पिछले कई दिनों से anganwadi सेविकाओं को परेशानी हो रही थी कि टी एच आर का ऑप्शन नहीं आ रहा था, टी एच आर भरने के बाद सबमिट नहीं हो रहा था, उसके बाद जो गृह भ्रमण है वो भी नहीं हो पा रहा था। तो कई सारी प्रॉब्लम कुछ दिनों से चल रही थी, उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बने रहिए, मैं चारों मॉड्यूल के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपसे भी एक महत्वपूर्ण जानकारी छूट जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि ये जो नया अपडेट आया है इसको हम लोग अपडेट यहाँ पे करेंगे। जब तक ये अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समय लेगा आपका, जल्दी ही ये पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फाइनली ये जो अपडेट है वो हो चुका है। अब यहाँ से हम इसको सिंपली ओपन करते हैं। तो आप लोग जैसे ही पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करके ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको होम पेज पे ही कुछ देखने को मिल जाएगा, जैसे कि पार्टिसिपेट इन swasth balak balika spardha, ये जो स्पर्धा थी पिछले दिनों स्पेंड कर दिया गया था, इसको रोक दिया गया था, ये नहीं हुआ था। लेकिन इस बार यहाँ पे देख सकते हैं 21 मार्च से लेकर 27 मार्च 2022 के बीच ये फिर से swasth balak balika spardha कार्यक्रम होने वाला है। तो इसके लिए आप सभी को तैयारी कर लेना है। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, समझिएगा कि यहाँ पे क्या दिया गया है, जैसे कि add non beneficiary children up to six year age, यानी कि आपके पोषक क्षेत्र के अलावा जो बच्चे हैं उनका यहाँ पे नेम ऐड किया जाएगा। इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इसमें क्या करना है। तो जैसा कि देख सकते हैं कि अभी ये जो ऑप्शन है वो अभी ओपन नहीं हो पा रहा है, यानी 21 मार्च से आप लोग का ये जो ऑप्शन है इसमें बच्चों को ऐड करने का वो ओपन होने लगेगा। आप लोग जान लीजिए कि ये नया अपडेट आ चुका है swasth balak balika spardha कार्यक्रम करने का, तो आप लोग को तैयार रहना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये जो बेनिफिशरी वाला ऑप्शन है आप लोग इसको ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग किसी भी कैटेगरी को ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको कुछ देखने को मिलेगा। चलिए यहाँ पे हम गर्भवती महिला की कैटेगरी को ओपन करते हैं। आप जैसे ही ओपन कीजिएगा तो थोड़ा देर आप लोग वेट कीजिएगा तो ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा समय ले रहा है तो हम यहाँ पे वेट करते हैं। देखिए ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद जैसे ही आप इसको स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे below the guideline for vaccination pregnant women, यानी जो गर्भवती महिला है उनको यहाँ पे आ, कब कब वैक्सीनेशन किया जाता है उसका यहाँ पे ऑप्शन जोड़ दिया गया है। आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी को ओपन करेंगे तो उनके भी कैटेगरी में यहाँ पे वैक्सीनेशन का ऑप्शन ऐड कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे जीरो से सिक्स मंथ के बच्चों की कैटेगरी ओपन करेंगे तो देखिए यहाँ पे जीरो से सिक्स मंथ के बच्चों की कैटेगरी ओपन हो चुकी है। ओपन होने के बाद यहाँ पे आप लोग स्क्रॉल अप कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उम्र के हिसाब से जो बच्चों की वैक्सीनेशन है उसका डिटेल्स यहाँ पे दे दिया गया है कि बर्थ के समय कौन-कौन सा वैक्सीनेशन बच्चों को दिया जाता है, छः वीक्स के बाद कितने कौन सा वैक्सीनेशन दिया जाता है। इस प्रकार से देख सकते हैं कि चौदह वीक्स तक जो बच्चे हैं उनको कौन-कौन से सुई दी जाती है। इस प्रकार से यहाँ पे नया ऑप्शन जोड़ा गया है। फिर उसके बाद छः महीने से लेकर तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन करेंगे, यानी कि सभी लाभार्थियों में जो वैक्सीनेशन डिटेल्स है उसको ऐड कर दिया गया है। इस प्रकार से आप लोग इसको ओपन करके यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन-कौन सा वैक्सीन है जो यहाँ पे देना है बच्चों को। तो यहाँ पे इसको स्क्रॉल अप करके आप लोग देख लीजिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि जो आ, तीसरा अपडेट है, जैसे कि A W H profile update, यानी जो सहायिका का प्रोफाइल अपडेट है जिसमें बैंक अकाउंट डिटेल्स जोड़ने का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे A W H profile update को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो anganwadi सहायिका है उनका यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करना है। तो यहाँ पे आप लोग प्रोफाइल अपडेट जरूर कीजिएगा anganwadi सहायिका का। यहाँ पे उनका नाम ऐड दिया रहेगा।
उसके बाद सारा चीज़ दिया रहेगा, सेंटर कोड, आ, आपके anganwadi केंद्र का नाम। नीचे यहाँ पे आप आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स का ऑप्शन दे दिया गया है। तो जिस प्रकार से हम लोग सेविका का प्रोफाइल अपडेट किए हैं उसी प्रकार से यहाँ पे सहायिका का भी प्रोफाइल अपडेट कर लेना है। फिर उसके बाद अगला जो अपडेट है, जैसे कि फिर से आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये जो इवेंट्स वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, तो इस इवेंट्स वाले ऑप्शन पे यानी घटनाएं वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पहले तीन ही कैटेगरी था, लेकिन यहाँ पे चौथा कैटेगरी ऐड कर दिया गया है। चौथा कैटेगरी है ट्रेनिंग मॉड्यूल। तो जो anganwadi वर्कर है उनको यहाँ पे ट्रेनिंग मॉड्यूल का जो ऑप्शन है वो ऐड कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं planning and organising community based event at A W C, यानी आपके anganwadi केंद्र पे जो कम्युनिटी बेस्ड यानी सी बी ई जो कार्यक्रम होता है उसका आप लोग यहाँ पे ट्रेनिंग ले सकते हैं। इस प्रकार से देख सकते हैं कितने सारे ट्रेनिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। मैं इसका भी वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा कैसे आपको ट्रेनिंग करना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट आई है इसमें बहुत कुछ बदलाव कर दिया गया है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे जो होम विजिट वाला ऑप्शन है उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि जो होम विजिट ऑप्शन है वो यहाँ पे सबमिट हो रहा है या नहीं हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आज की डेट डालेंगे, जो छूट गया है उसको यहाँ पे हम लोग भर के देखेंगे कि सबमिट हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पे हम डाल चुके हैं जो आज का डेट है। डालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी भी वो प्रॉब्लम है, जैसे कि होम विजिट में आप लोग बच्चों का किसी भी लाभार्थियों का होम विजिट करते हैं तो यहाँ से डिटेल्स अभी नहीं जा रहा है। तो कहने का मतलब है कि जो होम विजिट शेड्यूल है ये अभी थोड़ी सी प्रॉब्लम है। और जो टी एच आर वगैरह है आप लोग करके देखिएगा कि जो क्या क्या प्रॉब्लम अभी आप लोग को देखने को मिल रही है। आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि अभी क्या क्या समस्याएँ आप लोग के साथ चल रही है। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। उम्मीद है आप सभी को आज के इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी 12.4 की क्या-क्या नई अपडेट आई है। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अन्य anganwadi बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।